इस मॉड्यूल में हम Research Tools की गुफ्तगू शुरू करेंगे और उसके बहुत सारे पहलू या बहुत सारे सब टॉपिक्स पे बात करेंगे। पहला सब टॉपिक जो हम देखेंगे वो है टाइप्स ऑफ Research Tools. लेकिन इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि पहले मैं कॉन्सेप्ट ऑफ Research Tools पे बात कर लूँ। Research Tools की एक ऐसी फेमिलियर टर्म है जिससे अगर कोई स्टूडेंट किसी भी वक्त रिसर्च से मुंसलिक रहा तो आप रिसर्च करते वक्त जो अमूमन तौर पे सबसे पहली बात आपके ज़हनों में आती है एक नवाइस रिसर्चर के, वो रिसर्च का टूल ही होता है, जिसको आप इंस्ट्रूमेंट कह लें, Data कलेक्शन के लिए जो आप क्वेश्चनेयर या इंटरव्यू लेते हैं, इनको हम अमूमी तौर पे Research Tools का नाम देते हैं। Research Tools जो है इसकी अहमियत का अंदाज़ा इससे कर लीजिए कि अगर आपने जिस डेटे की बुनियाद पे कंक्लूजन्स ड्रॉ करने हैं, एनालिसिस करना है, फिर रिजल्ट्स निकालने हैं, अगर वो टूल दुरुस्त ना बनाओ मुख्तलिफ लिहाज से, मिसाल के तौर पे मैं लोगों की ज़हानत मेज़र करने पे एक रिसर्च करना चाहता हूँ, अगर मैं इंटेलिजेंस को ठीक तरीके से डिफ़ाइन नहीं कर सकूँगा तो उसका टूल भी ठीक नहीं बना सकूँगा। टूल बुनियादी तौर पे let's say questionnaire बना रहा हूँ तो सवालात वो पूछने होंगे जिनसे लोगों की ज़हानत का अंदाज़ा हो सके। अगर मैं ज़हानत का कॉन्सेप्ट ही डिफ़ाइन नहीं कर सकूँगा ठीक, तो मैं यकीनन आगे जाके उससे जो सवालात बनाऊँगा वो भी ठीक नहीं होंगे और फिर उनके ऊपर जो Data जनरेट किया जाएगा वो भी ठीक नहीं होगा और उसका एनालिसिस और तमाम सबसिक्वेंट जो है स्टेप्स जो हैं वो उसके ख़राब हो जाते हैं। तो टूल जो है वो इस लिहाज से एक बुनियादी अहमियत की चीज़ है कि आप इसका दुरुस्त होना इंश्योर कर लीजिए तो आपके रिसर्च के बहुत सारे प्रोसेसेस जो हैं वो एक्यूरेसी के लिहाज से या अपने दुरुस्त होने के लिहाज से इंश्योर हो जाते हैं। ये इसका कॉन्सेप्ट है। अब ये करने के लिए मुझे करना क्या होगा? आपको रिसर्च के लिए जब भी Data कलेक्ट करना है तो आपका टूल जो है वो एक तो अपने कंटेंट्स में दुरुस्त होना चाहिए, दूसरा जो उसको एक स्टैंडर्डाइज्ड मैनर में आपके लिए Data कलेक्ट करने से मुराद यहाँ ये है कि आप उसको कंडक्ट करने का प्रोसीजर इस तरह से तरतीब दीजिए कि वो तमाम Data कलेक्शन, यानी वो सब्जेक्ट जिनसे आप Data ले रहे हैं, उन तमाम पे आपकी एग्जीक्यूशन असरअंदाज ना होती हो, यानी मेरा कंडक्ट करने का तरीका उनके डाटे को ऑल्टर ना कर सकता हो, मैं अपने प्रोसेस को इस तरह से स्टैंडर्डाइज कर दूं। सो, अच्छा टूल जो होगा, अगर एक अच्छा टूल बना हो तो ये आपको सिस्टमेटिक मैनर में, स्टैंडर्डाइज्ड मैनर में रिसर्च स्टडी से मुतल्लिक Data प्रोवाइड करता है। हमारे पास रिसर्च में Data कलेक्शन के लिए एक से ज़्यादा तरह के टूल्स अवेलेबल होते हैं और उनमें से यकीनन आप मुख्तलिफ़ के नाम जानते हैं, जिनमें अमूमी तौर पे आप सवालनामा जिसको क्वेश्चनेयर कहते हैं वो इस्तेमाल करते हैं। आप कभी कभार इंटरव्यूज़ भी ले लेते हैं लोगों के, आप किसी दफ़ा किसी सिचुएशन में ऑब्जर्वेशंस भी करते हैं। तो इतने इसके अलावा भी बहुत सारे टूल। अब इन तमाम टूल्स में से मुझे हर रिसर्च में हर तरह का टूल इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने अपने क्वेश्चंस की रेलेवेंस के लिहाज से टूल्स का इंतखाब करना होता है। आपकी सिलेक्शन ऑफ टूल जो है वो बहुत अहम रोल अदा करती है इस बात में कि आपका Data रेलेवेंट जनरेट हो और एक्यूरेटली जनरेट हो। सो इसलिए आपके सामने स्लाइड पे ये बात दर्ज की हुई है कि आपकी सिलेक्शन ऑफ टूल जो है वो नेचर ऑफ स्टडी को सामने रखते हुए आपके डाटे की ज़रूरत के पेश नज़र और आपके ऑब्जेक्टिव्स को कवर करने के लिए, उनको इनकम्पास करने के लिए आप इन तमाम बातों को जहन में रखते हुए चूज़ करेंगे कि कौन सा जो टूल है या कौन से टूल, ज़रूरी नहीं कि एक हो, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, कौन से टूल्स जो हैं वो रिसर्च की Data कलेक्शन में इम्पॉर्टेंट हैं। तमाम टूल्स का ज़िक्र करना शायद कभी नामुमकिन है, ना पर्पज़ है यहाँ पे। आपको सिर्फ एक आइडिया प्रोवाइड करना कि टूल्स अमूमी तौर पे जो एजुकेशनल रिसर्च में हम इस्तेमाल करते हैं अंडरग्रेड रिसर्च के अंदर, वो अमूमन इन्हीं नौइयत के होते हैं जो आपके सामने स्लाइड पे नज़र आ रहे हैं। लेकिन मैं एक दफ़ा फिर अर्ज़ करता हूँ कि सिर्फ यही पांच तरह के टूल नहीं हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारी तरह के टूल्स पाए जाते हैं। टूल से मुराद कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसने आपके लिए Data जनरेट करना है। मैंने ये सिर्फ पांच आपको एक मिसाल के तौर पे आपके सामने लिखे ताकि आपको ये जहन में रहे कि जब हम लफ्ज़ टूल इस्तेमाल करते हैं तो हम किन चीज़ों का जिक्र कर रहे होते हैं। क्वेश्चनेयर सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला टूल है।
जिसके अंदर स्ट्रक्चर्ड स्टेटमेंट्स लिखी होती हैं और हर स्टेटमेंट के अगेंस्ट एक स्केल दिया जाता है, जिस स्केल पे लोग अब उनके सवालों के जवाबात देते हैं। तो आजकल इनको इसको एडमिनिस्टर करने के बेशुमार तरीके निकल आए हैं, जिनमें से लेटेस्ट जो है ये आपके ऑनलाइन फॉर्म्स हैं या ईमेल सर्वेज़ हैं जो आप जिनमें Data कलेक्ट कर लेते हैं। इसी तरह इंटरव्यू एक और टूल है। अमूमी तौर पे कहा यह जाता है कि जब भी आपको किसी चीज़ के बारे में थोड़ी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन चाहिए होती है रिलेटिवली लेस स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में, तो आप यानी एक इब्तदाई सवाल के बाद उसकी वजाहत के लिए कुछ और सवाल करना चाहते हैं उसी की कंटिन्यूटी में, जो कि क्वेश्चनेयर में पॉसिबल नहीं है, जो बहुत स्ट्रक्चर्ड होता है, तो आप फिर इसका सहारा लेते हैं कि आप एक तो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन ले सकें और फिर आप फॉलो अप क्वेश्चंस भी कर सकें अपने Data कलेक्शन के दौरान। तो आप ऐसी सूरत हाल में इंटरव्यूज़ का इस्तेमाल करते हैं। तो ये relatively flexible format of information collection है। इसके अलावा जो और तीसरा टूल जो एजुकेशनल रिसर्च में अक्सर इस्तेमाल होता है वो ऑब्जर्वेशंस हैं। ये जो आपकी क्लासरूम बेस्ड स्टडीज़ होती हैं या आपने कोई किसी भी वेन्यू बेस्ड कोई इंफॉर्मेशन लेनी होती है तो उसमें आप ऑब्जर्वेशंस का सहारा लेते हैं। ऑब्जर्वेशन में है कि फिर इसकी भी आगे अक़साम है, लेकिन जनरली स्पीकिंग आप खुद एज ए रिसर्चर या आपका कोई ट्रेंड एजेंट बैठ के उस सिचुएशन में ख़ुद चीज़ों को ऑब्ज़र्व करके इंफॉर्मेशन नोट कर रहा होता है आपके लिए। सो एक डायरेक्ट तरीका है आ, किसी भी अकरेंस को रिकॉर्ड करने का। इसी तरह हम एजुकेशनल रिसर्च में अमूमन जब अचीवमेंट, स्टूडेंट अचीवमेंट पे कोई रिसर्चेस कर रहे होते हैं तो हम टेस्ट या असेसमेंट्स बनाते हैं, यानी बेसिक जैसे क्लासरूम टेस्ट होते हैं उसी तरह के टेस्ट हैं। अगर कोई साइकोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट है तो उससे रिलेटेड आईक्यू टेस्ट हो सकता है, एप्टीट्यूड टेस्ट हो सकता है, पर्सनैलिटी के टेस्ट हो सकते हैं। और फिर इसी तरह साइकोलॉजिकल स्केल्स पाए जाते हैं जो जिनमें एटीट्यूड है, एप्टीट्यूड है, परसेप्शंस हैं, इस तरह की चीज़ों को मेज़र करना होता है तो आप साइकोलॉजिकल स्केल्स इस्तेमाल कर लेते हैं। इसके अलावा भी और टूल्स होते हैं जो एजुकेशनल रिसर्च में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन जैसे मैंने पहले गुजारिश की कि ये पांच तरह के वो टूल्स थे जो मेरी नज़र में अमूमन अंडर ग्रेड रिसर्च में लोग इस्तेमाल करते हैं, तो लिहाजा इनकी थोड़ी थोड़ी वजाहत मैंने आपके सामने रखी।